आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, तो आज का हमारा क्वेश्चन है, हमें एक डिस्क्रिप्शन दे रखा है। इस पूरी डिस्क्रिप्शन को आप आराम से वीडियो को पॉज करके रीड कर सकते हो। मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ इस पूरी डिस्क्रिप्शन में लिखा क्या है। इसमें हमें बताया है कि हमारे पास solenoid एक डिवाइस होता है, एक आप बोल सकते हो वायर का हेलिकल फॉर्म होता है, जिसके अंदर हम लोग करंट फ्लो करवाते हैं और इसके अंदर उस करंट के हर एक coil के कारण, देख रहे हो ये एक coil ऑफ करंट हो गया, इसके कारण कुछ magnetic field प्रोड्यूस हो रही होगी। तो ऐसे ही हर एक coil के कारण magnetic field प्रोड्यूस हो रही होती है। तो इसके अंदर जो magnetic field होती है वो किस किस चीज़ों के कारण हम देख सकते हैं, कितना ज़्यादा करंट फ्लो करा रहे हो, जितना ज़्यादा करंट उतना ज़्यादा आपको क्या मिलेगा, magnetic field. और जितने ज़्यादा टर्न्स होंगे उतना ज़्यादा magnetic field मिलेगा, क्योंकि भाई हर टर्न का जो magnetic field है वो ऐड हो रहा है। तो इन दो चीज़ों के ऊपर डिपेंड कर रहा है मेरा कि एक solenoid के अंदर कितना करंट होगा। और ये किसकी तरह बिहेव करता है, ये एक bar magnet की तरह बिहेव करता है जिसके पास एक नॉर्थ और एक south pole है। ठीक है, ये जो एन लिखा है स्मॉल एन का मतलब है टर्न रेशियो, कि इसमें टोटल कितने नंबर ऑफ टर्न्स है और टोटल लेंथ कितना है। तो जितना ज़्यादा डेंस आप इसको coil को ऐसे रोटेट करवाओगे उतना ही ज़्यादा अच्छा खासा उसके अंदर magnetic field बनेगा। अब क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एक रिसर्चर ने क्या किया, इस solenoid के साथ उसने एक ग्राफ बनाया जिसमें उसने magnetic field को देखा कि कैसे चेंज होती है with respect to current in the solenoid. अब उसका क्वेश्चन ये है कि उसने पहले यूनिट बताई है, कौन सी यूनिट है और करंट की यूनिट बताई है। Which of the following statement is correct if asoft iron bar is placed inside the solenoid. अगर आपने इस एक solenoid के अंदर एक आयरन का पीस इंसर्ट कर दिया तो क्या होने वाला है। ठीक है, तो मैं एक एग्जांपल यहाँ हम डायग्राम भी देख ही लेते हैं। कंसिडर करो एक ही आयरन का पीस हमने इस solenoid के अंदर इंसर्ट कर दिया है। ठीक है, इसको कलर कर देते हैं, हमें पता रहेगा। तो ये देखो हमने एक आयरन का पीस इसके अंदर इंसर्ट कर दिया है। अब हमें बताना है कि क्या होने वाला है। तो पहला option, the bar will be electrocuted resulted, resulting in short circuit. ये सिर्फ वायर से टच होगा तो इसका मतलब है कि भाई शॉर्ट सर्किट हो जाएगा। पर ध्यान रखना जब भी आप solenoid को बनाते हो ना तो सारे के सारे इंसुलेटेड वायर्स का इस्तेमाल करते हो। ठीक है, नेकेड वायर्स नहीं होते, मतलब प्लास्टिक लगा होगा बाहर तो ये ऑब्वियसली एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में नहीं आएंगे। ठीक है, ये गलत ऑप्शन है। The bar will will be magnetized as long as there is current in the circuit, ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि जब ये आप सर्किट के अंदर एक इस टाइप के बार को डालते हो ना तो ये पूरा सर्किट बन जाता है एक इलेक्ट्रोमैग्नेट का सर्किट। ठीक है, एक इलेक्ट्रोमैग्नेट एक ऐसा डिवाइस होता है जो उतनी देर के लिए मैग्नेटाइज होता है जब तक आप उसमें करंट फ्लो करवाते हो। तो जब तक इसमें करंट फ्लो बनेगा तो नीचे इसके अंदर रखा हुआ ये मैग्नेट जो आयरन का पीस है इसके अंदर से भी magnetic field जाने लगेगी और ये बहुत ही हद तक एक bar magnet की तरह बिहेव करने लगेगा और काफ़ी स्ट्रॉन्ग मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा as compare to a solo solenoid. मतलब अगर आपने बिना इसको डाले solenoid को उठाया उसमें भी सेम करंट भेज रहे हो, इसमें भी सेम करंट भेज रहे हो, इसमें ज़्यादा अच्छा करंट, जो इसमें ज़्यादा अच्छा अमाउंट ऑफ मैग्नेटिज्म आपको देखने को मिलेगा। तो अब ऑब्वियसली ये ऑप्शन करेक्ट है। The bar will be magnetise permanently, ये आंसर गलत है क्योंकि आपने सॉफ्ट आयरन का बार लिया है। आयरन की जगह कोई और मटेरियल होता तो शायद ऐसा हो सकता था, पर आयरन जो है ये इजीली डीमैग्नेटाइज हो जाता है, तो जैसे ही इसमें इलेक्ट्रिसिटी पास करना बंद कर दोगे वो डीमैग्नेटाइज हो जाएगा। और last, the bar will not magnetise at all, ये भी रॉन्ग है क्योंकि आयरन मैग्नेटाइज भी आराम से हो जाता है। कोई ऐसी चीज़ लगाई जाती है जैसे कि वुड का पीस, वो मैग्नेटाइज नहीं होता। ठीक है, तो हम समझ गए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है, इलेक्ट्रोमैग्नेट कैसे बनता है, और हमने solenoid के बारे में भी थोड़ी इन्फॉर्मेशन जान ली।
class 6-12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।